असलाम लेकूम बिस्मिल्ला रख्मान वहीम तोड़े वी एर गॉइंट डिसकस वाट इस बीइंग स्केलेबल और वट आदर स्केलेबिलिटी दाइमेंशन्स देखें हम सब जानते हैं अभी तक जितना भी हमने पढ़ आया उसके बिना पर के क्लाउड के अंदर स्केलेबिलिटी प्रॉपर्टी है रन टाइम पर यूजर जितनी भी डिमांड करता है उसको उतनी रिसोर्स देरी जाती है चाहे हो बहुत ज़्याद है चाहे हो बहुत काम है ठीक है तो लेकिन आज हम यह देखेंगे कि as a cloud service provider as a cloud administrator as a cloud service provider as a cloud administrator मैं यह कैसे चेक कर सकती हूँ कि मेरा cloud scalable है या नहीं है क्योंकि मैं cloud service provider हूँ अगर मेरा cloud scalable नहीं होगा तो customer जो है नो मेरे पास नहीं आएगा ठीक है यह issue है तो आप अपने cloud की scalability को कैसे check कर सकते है इसके तीन तरीके है ठीक है पहला है size scalability दूसरा है geographical scalability और थाड है administrative scalability ठीक है अच्छा अब इन तीन टाम्स को जिनके थूँ हम cloud की scalability को चेक कर सकते हैं उनसे पहले मैं यह बताती चलूँ कि cloud को scalable कैसे बनाया जाता है वो scalable होगा तो उसकी scalability चेक होगी ना तो इसको scalable कैसे बनाया जाता है पहले यह discuss करते हैं देखे हम सब को पता है हम सब को पता है कि कभी कभी जो हता है वो load बहुत ज़्यादा हो जाता है servers के उपर कुछ days ऐसे आते हैं इसी तरह आप जो है ना इस example को देखें कि for example सरगोदा के अंदर एक data center है cloud is a data center we have already talked about it कि cloud एक data center है तो सरगोदा के अंदर एक data center है ठीक है cloud का बहुता क्या है कि मैं cloud service provider हो मुझे बता चला है कि जो next three to four days होंगे उसमें बहुत ज़्यादा traffic होगी cloud के उपर तो अब मुझे अपने cloud को scalable बनाना है पहले से ही ताके मेरे servers पर load ना आए अगर मेरे servers पर load बहुत ज़्यादा हो गया तो मेरे server down चले जाएंगे और अगर server down चले गे तो जो है ना customer का experience हमारे cloud के साथ बुरा हो जाएगा और पर customer दुबारा नहीं आएगा इसलिए मुझे पहले सी अपने cloud को scalable बनाना है ठीक है तो मैं क्या करूँगी इसके लिए मैं दो तरीकों से अपने cloud को scalable बना सकती हूँ एक है vertical scalability एक है horizontal scalability vertical scalability क्या होता है vertical scalability है होता है कि मैं अपने इस data center के अंदर for example 50 servers है ठीक है मैं हर server की RAM को बढ़ा दूँ हर server की storage को बढ़ा दूँ हर server की processes की quality को increase कर दूँ नए processes लगा दूँ यह इस तरह यह ज़्यादा processes लगा दूँ इस तरह मैं अपने एक एक server के पास जाके उसकी properties को enhance कर दूँ ठीक है इसे हम कहते है vertical scalability vertical vertical scalability ठीक है अगर यहाँ पे मैं कोई आपको लगा के दिखा सकूँ अच्छा आप इस ता भी समझे सकते हैं server है कि रेक होता है इस ता ब्लैक कलर का रेक होता है तो वो ऐसे होता है vertical तो इसलिए से कहा जाता है vertical scalability के एक server जो है एक server जो है उसकी जो scalability है ना उससे enhance कर दिया जाता है इसे कहते है vertical scalability ठीक है अब दूसरा तरीका क्या है अपने server अपने data center को scalable बनाने का वो है horizontal scalability horizontal scalability कैसे होगी horizontal scalability ऐसे होगी कि मेरे जो cloud है ना उसके अंदर कोई 50 servers है मैं क्या करती हूँ मज़ीद 20 servers उठा कि अपने data center के अंदर ले आती हूँ और उन्हें अपने data center के अंदर लगा जाती हूँ इसे हम कहते है horizontal scalability scalability अच्छा इन दोनों में से better कौन सी है अप लेकिन जब आप horizontal scalability करते हैं तो आपको किसी भी server को छेड़ना नहीं पड़ता आपने बस नए server जाने है और उन्हें लगा देना है यह कहने में असान है आगे हम इस पर discussion करेंगे लेकि इस लिहाज से horizontal scalability को ज़्यादा अच्छा समझा जाता है ठीक है और हम जो यहाँ पर scalability मेयर करने की तीन तरीके देखेंगे इनने भी हम horizontal scalability के लिहाज से देखेंगे कि as a cloud service provider मैंने क्या किया horizontal scalability की approach को बकड़ा और जो मेरा सरगोदा के अंदर data center था उसमें मज़ी 20 servers लाके मैंने रख दिये ठीक है अब मैं अपने cloud की scalability को कैसे check करूँगी तो इसे देखते हैं ठीक है let's get start पहला है size scalability ठीक है size scalability में हमारे पास क्या होता है can easily add more users and resources noticeable loss of performance storage capacity including the input output transfer rate the server a group of servers can simply become a bottleneck that needs to process an increasing number of requests मैंने एकी दफ़ा में सारे English बहुन दी लेकि मैं समझाती हूँ अभी है क्या size scalability कैसे check की जाती है एक simple words मैं समझाती हूँ देखें जब मैं अपने data center के अंदर नए servers को लेके आई हूँ ठीक है तो अब मुझे नए servers की configuration तो करनी करनी है ठीक है और उने existing जो मेरे पहले से मुझूद servers हैं उनके साथ उनकी network जो मैं नए लेकर आई हूँ servers और जो मेरे पहले से server बढ़े हूँ है उनकी मैं आपस में networking भी करनी है ठीक है अब उनकी जो मैंने नए servers आए हैं उनकी configuration करनी है और पहले से मुझूद servers और नए servers की आपस में जो है ना मैंने networking भी करनी है यह दो काम मैंने करने है बहुत से काम दोते हैं लेकि में यह दो ही काम है तो मैंने यह काम करने है तो इन दो कामों को मैं कर रही हूंगी जिस time उस time मेरे जो बाकी server कई पर्फॉंस हैं पर्फॉंस में कुई अधर ना कुछा ना रहे हैं तो वह उन्हें वैसे हैं कि आट-पूट अच्छी से और जो आना अच्छे से रिस्पॉंस मिलता रहे कोई भी जो आना देड़ ना हो कि रिस्पॉंस आने में देड़ ना हो या सर्वर डाउन जा रहा है ऐसा कोई मेसेज अपेर ना हो तो सिंप्ली का साइस के लिबिल्टी ऐसे माईर की जा सकती है कि जब मैं इस बात को दोरा कवर अप करती हूँ कि जब आप अपने सिस्टम की सिस्टम में नए सर्वर्स लेकर आएं तो आपके जो एक्जिस्टिंग सर्वर्स हैं वो जो उस टाइम काम कर रहे होंगे यूजर्स को सर्वर्सिस प्रोवाइड कर रहे होंगे उसमें कोई फरक ना पड़े वो जिस स्पीड से पहले सर्वर्सिस प्रोवाइड करे थे उससी स्पीड से आप सर्वर्सिस प्रोवाइड करें क्योंकि जब आप पहले से मुझोद सर्वर्स और नए सर्वर्स की आपस में नेटवर्किंग करें होंगे और उन नए सर्वर्स की कन्फिगरेशन करें होंगे तो ये इशु आ सकता है कि जो सर्वर्स पहले से मुझूद है उनकी यूजर के उनकी वो सर्विस प्रोवाइड करने में तो लेट रिप्लाइद है यूजर को तो ऐसा नहीं होना चाहिए अगर ऐसा नहीं होता हमारा सिस्टम तो इसका मतलब है कि जो मेरा सिस्टम है उसमें साइज स्केलिबिलिटी है मेरा सिस्टम साइज के लिहां से स्केलिबल है ठीक है मैंने बहुत लंबी तमहीद बांग दिया लेकिन होपस आप लोगों को समझ आगी होगी नेक्स्ट है हमारे पास जियोग्राफिकल स्केलिबिलिटी जियोग्राफिकल स्केलिबिलिटी क्या होता है जियोग्राफिकल स्केलिबिलिटी यह होता है कि अच्छा एक बात आप लोगों के माइन में आती होगी आएगी शायद कि मैं अपने डीटा सेंटर के अंदर मजीड 20 सर्वर उठा के लिए और मेरे डीटा सेंटर के अंदर जगा ยी नहीं हो तो फिर मैं क्या करूँगी ये भी एक मस्जा है तो इसके लिए मैं क्या करूँगी कि मैं यहां तो एक अलОक से data center जो है ना उसमें नए servers बनाऊंगी और उसके अंदर में servers लगाऊंगी ठीक है एक ये है ये हैल है इसका ठीक है तो इसका मतलब है कि हमारे data centers जो हैं उने scalable बनाने के लिए हम नए data centers भी बना सकते हैं ठीक है तो अब बात यहां पर यह आती है कि जोगाफिकल स्केरेमिल्टी में कि अगर मेरे system में नए nodes आए हैं ठीक है तो ये जो नए nodes आए हैं इन के साथ जो है ना मेरे existing servers की जो communication है वो बहुत अच्छे से हो कोई मुश्किल ना पेश आए नए servers की और पुराने servers की आपस में communication easily हो जाए कोई मुश्किल ना पेश आए ये लोग आपस में ठीक से communicate करें ठीक है अगर एक ये data center के अंदर servers है अगर मैंने कोई नया data center बना के उसके अंदर servers लगा दी है चूंकि दोनों data centers एक दूसरे से फासले पर होंगे तब भी इनकी जो communication है उसमें कोई जो है ना वो डिलेज ना आए या उनकी communication बहुत स्मूथली हो जाए कम से कम डिलेज आए और जो है ना क्योंकि जब इनकी communication स्मूथली होगी उसमें डिलेज कम होगे जब या अपस में communicate अच्छे से करेंगे तो यूजर को फैसी डिलेट भी उसी लहाज से जल्दी करेंगे ठीक है अच्छे ने अपस में communicate करना क्यों पड़ता है मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था कि हमारी जो फाइल्स होती है उसका चंक जो होते हैं डिफेंट सर्वर्स पर सर्वर्स पर पड़े होते है तो जब फाइल के चंक को कट्छे किया जाता है तो सर्वर्स आपस में communicate करते है यहां अगर एक सर्वर्स पर बहुत ज़दा लोड आ गया तो दूसरे सर्वर्स पर लोड को handover कर देता है ठीक है यहां हमने load balancing का कोई program लगाया होता है तो वो सर्वर्स के दर्मियान load को balance कर देता है तो जब भी इन सर्वर्स को अपस में communicate करने की ज़रूत पड़े तो इनकी communication में अगर कोई भी issue नहीं आ रहा तो मैं कहूंगी कि मेरा जो data centers है वो geographically distributed है और उसे जोगाफिकली scalability है इनके अंदर ठीक है अब बात यह आए के देखें यहां पर ना बात की जारी है synchronous communication की synchronous communication वो होती है जिसमें हमें जब तक acknowledgement नहीं आती तब तक हम अगला packet से हैंड नहीं करते अच्छा मैं आपको एक बात बात बताती हूँ मैंने यहाँ पर दो सनदीज बताएं आपको geographical scalability के अंदर के यहां तो मैं अपने उसी data center के अंदर जब नए servers लेकर आऊंगी तो existing servers और नए servers की communication में जो है न वो issues नहीं आएं अगर issues नहीं आते हैं तो हम कहते हैं कि हमारा सिस्टम जिज़ाफिकली scalable है और दूसरा मैंने यह बताया है कि अगर मेरे मैं नए servers अपने किसी दूसरे data center के अंदर रखती हूँ ठीक है तब भी जो है ना इनकी communication जो है उसमें फरक नहीं आना चाहिए जाहिए सी बात है दोनों data center एक दूसरे से दूर होंगे ठीक है तो अब यहाँ पर synchronous communication की बात इसलिए की गई है कि दोनों data centers जब एक दूसरे से दूर होंगे तो वो over the internet एक दूसरे के साथ communicate करेंगे ठीक है तो लेकिन जब वो एक data center के अंदर होंगे ना तो mac address पे भी communication हो सकती है हम पढ़ते हैं ना कि land के अंदर तो mac address से भी communication हो जाती है जब land के अंदर topologies लगी होती है wires के दूर communication हो जाती है लेकिन wide area network में हम internet के थूर ही communicate करते हैं communication delays may be significant is hardly notice कि communication delays थोड़े आते हैं पर आते जरूर हैं क्योंकि internet के ओवर हम communicate कर रहे हैं in contrast local area network often sport efficient broadcasting mechanisms देखें जो हमारे local area network है ना उनके अंदर जो हमारी communication है वो ज्यादा अच्छी होती है ठीक है क्योंकि वो ज्यादातर over the internet communicate नहीं करते हैं अगर over the internet भी communicate करें तो चुँके वो एक ही रूम के अंदर हैं एक ही जगा पर हैं तो उनकी communication ज्यादा अच्छी हो जाती है तो communication के लिहाद से जो है ना वो दो ऐसे data centers की बात करते हैं जो एक दूसरे से दूर दूर है यानि इसको कहते है white area network when तब क्या होता है तब हमारे चुँके इंटरनेट पर communication आ रही है तो delays आई जाते हैं तो यह issue है इसलिए कहा जाता है कि local area network जो है वो इसने हास से ज्यादा बेतर है ठीक है उनकी communication ज्याद अपने data center के अंदर मजीर servers लाके रखती हैं तो मेरी जो existing man power है जो मेरी existing administrator है वही उन्हें अगर manage कर लगते हैं मेरे नए servers को भी manage कर लेते हैं तो मैं कहूंगी कि मेरा system जो administratively scalable है ठीक है और अगर दो data centers दूसरे data centers में मेरे servers लाके रखते हैं तो यह है कि यहाँ से कोई administrator जाक कि उन्हें संभाल ले या मुझे अगर administrator की जरूरत भी पढ़े तो कुछी एक दो administrative की जरूरत पढ़े ज्यादा administrator की जरूरत ना पढ़े ठीक है मेरी existing man power ही use हो जाए या मुझे अगर जरूरत भी पढ़े तो किसी एक दो की पढ़े ज्यादा की ना पढ़े तो इससे हम कहत है कि मेरा जो system है administratively scalable है अच्छा next आता है यह problem है देखें अगर मैं जो वह पकस्तान में रहती हूं और एक data center पकस्तान में दूसरा South Africa में मुझे जो service चाहिए ना वो South Africa वाले server है उसके उपर है लेकिन मैं उसको access नहीं कर सकती क्यूंकि जो South Africa वाले server data centers है South Africa की जो policies है वो change है जो उनकी currency है वो change है management की चीजे चेंज है ठीक है उनकी हर चीज चेंज है और मैं पकस्तान में बैठी हूं तो पकस्तान के data center की जो management होगी जो payment होगी जो resources होगी वो change होगी लेकिन इस ता मुझे उन्हें access करने में बहुत problem आएगी तो इसका solution क्या है इसका solution है computational grid अब grid क्या होता है इसे हम next lecture में अच्छे से पढ़ेंगे लेकिन इससे ही हो सकता है कि मैं यहाँ बैठी हुई हूं पकस्तान के अंदर और मैं क्या कर सकती हूं साथ अफरीका में मुझूद जो resources है ना उन्हें access कर सकती हूं कैसे कि जो मेरे यहाँ data center में मुझूद A है allowing program running on a computer organization A directly access resources at organization B कि जो यहाँ का जो data center है वो साथ अफरीका के data center में से services लेगा उनके server से यहाँ ले कि आएगा और मुझे provide करेगा तो यह है इसका solution और grid क्या होता है इसे हम next lecture में अच्छे से पढ़ेंगे जो मारा next lecture है वो grid computing पर ही है तब आपको इस बात की ज़्यदा समझ जाएगी अभी यह lecture थोदा लंबा हो जाएगा इसलिए मैंने इसको यहाँ पर खतम किया है अगर आपको कोई बात समझ ना है तो आपने comment करना है और अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो आप में इसको like करना है और में चैनल को subscribe करना है और इसे share भी करना है अलाफ़ेश करें प्रोबर मेरी वीडियो कर दो आपते है लाएगी यह वीदार आपने किया और यूजर आपको करना है और जापको करना है और आपको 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 करना है अलाफ़ेश